नमस्कार, घरेलू उप्चार में आपका स्वागत है, आप कहीं भी रहें, खुशाहाल रहें, और कोई भी काम करें, करने से पहले अच्छी तरह से सोचें समझें, फिर करें, सोच समझ कर किया हुआ काम सफल होता है, तो साथियों सबसे पहले मैं एक चुटकीला सुना रहा हूँ, यह चुटकीला एक सरावी ब्यक्ति का है, तो सरावी ब्यक्ति क्या बोल रहा है वैसे तो हम ज्यादा पीते नहीं थोड़ी से ज्यादा भी हो जाए तो हमें नासा होता नहीं और नासा हो भी जाए तो हम नाले में गिरते नहीं अगर नाले में गिर भी जाएं तो कुते हमें चाटते नहीं और अगर कूते चाट भी ले तो हमें कौन सा पता चलता है तो साथियों इस विडियो में सराब छुडाने का एक कदम बेलकुल सहज तोटका है असान है अगर कोई ब्यक्ति ज्यादा मत्रा में सराब का सेवन करता हो जिससे घर वाले तंग हो परिशान हो तो अगर घर के लोग चाहते हैं कि यह सराब छोड़ दें तो इस परियोग को आप करके उस ब्यक्ति का सराब छोड़ा सकते हैं तो हम इसका विब्रण आपको दे रहा हो कौवे का एक पंख को ले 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 और एक जो है काच के गिलास में पानी ले ले और कौवे को पंख को गिलास के पानी के अंदर डाल कर खुब उसको हिलावें और हिलाने के बाद वह पानी सराबी ब्यक्ति को पिला दें इस पानी को आप किसी न किसी बहाने पिला दें केओं की सराबी ब्यक्ति को अलग से कुछ दिया जाए तो वह जो है डरता है नहीं खाता पीता है उसको मालूम है कि कोई न कोई सराब फुडाने का ये दावा होगा तो आप किसी न किसी बहाने उसको पिला दें तो अब हम आपको काँच का गिलास और वह दिखाता हूँ कैसे आपको क्या करना है तो देखिए एक ऐसे गिलास लें पानी और एक कोई का पंख को डाल दें और डाल के अच्छी तरह थोड़ी देर ऐसे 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 हिलावें हिलाने के बाद यह पानी उसको पिला दें तो आप यह देख लिए सेम आपको ऐसा ही करना है और इस परियोग को कम से कम हफते में दो बार आप पिलावें तीन हफते तक कर दें जी तीन हफते यानी छे बार आपको पिलाना होगा फिर देखिए धीरे धीरे वह अब्यक्ति सराब पिना छोड़ देगा लेकिन सबसे सावधानी रहे कि किसी न किसी बहाने उस पानी को पिला दिया जाए और बीच में एक पंग से आप दो बार परियोग कर सकते हैं दुबारा परियोग करने के लिए दूसरा पंख लाएं एक पंग से सिर्फ दो बार करें और आपको छे बार करना है तो आपको तीन पंख लेना होगा इस प्रयोग को करें और सरावी भेक्ति को सराव से छुटकारा दिला दें तो साथियों इस तरह से हम आपको वीडियो देता रहूँगा और आप घर बैठे इस वीडियो का अनंद लें और फिर हम मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक के लिए हमें दीजिये इजाजत नमस्कार